दोस्तों, जब आपका टाइम होराइजन काफ़ी लंबा होता है, जैसे कि कम से कम पाँच साल या फिर इससे ऊपर टाइम पीरियड है आपके पास इन्वेस्टमेंट करने के लिए, तो इक्विटी ओरिएंटेड जो म्यूचुअल फंड्स होते हैं वो आपको काफ़ी अच्छा रिटर्न बना करके दे देते हैं और आपके लिए बेस्ट ऑप्शन होता है। लेकिन शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए, जैसे मान लीजिए आपका टाइम होराइजन सिर्फ तीन साल का है, तो इन तीन सालों के लिए कौन सा फंड आपके लिए बेहतर हो सकता है जिसमें रिस्क भी कम हो और आप रिटर्न भी ठीक ठाक बना पाएँ। तो पहला और सबसे पॉपुलर जो इन्वेस्टमेंट स्कीम निकल करके आती है जिस पर सबसे ज़्यादा लोगों को भरोसा है, आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे टर्म डिपॉजिट, जिसे आप एफडी के भी नाम से जानते हैं। तो पहला तो आपके पास ऑप्शन ही होता है कि आप एफडी करा सकते हैं जिसमें आपको छः से सात परसेंट रिटर्न देखने को मिल जाएगा। लेकिन तीन साल में जो महंगाई दर है वो भी छः परसेंट के हिसाब से आगे बढ़ रही है। तो अगर आप देखेंगे तो इन्फ्लेशन को अगर आप एडजस्ट करते हैं तो एफडी में जो आपने तीन साल के लिए पैसा इन्वेस्ट किया वो एक्चुअल में आज जो उसकी वैल्यू है, तीन साल बाद मैच्योरिटी के बाद भी उसकी वैल्यू उतना ही रहेगी, भले ही वो अमाउंट में आपको बढ़ करके मिले, लेकिन इन्फ्लेशन एडजस्ट करने के बाद से उसकी वैल्यू आज के बराबर ही रहेगी। ठीक है, तो अगर आप अपने पैसे को ज़्यादा ग्रो कराना चाहते हैं तो थोड़ा सा आपको रिस्क लेना होगा। रिस्क कहने का मतलब, जैसे टर्म डिपॉजिट में आप इन्वेस्टमेंट करते हैं तो यहाँ पर जो रिटर्न आपको ऑफर किया जा रहा है वो फिक्स है, वो मार्केट पर डिपेंडेंट नहीं है। लेकिन अगर आप थोड़ा सा रिस्क लेकर के मार्केट डिपेंडेंट स्कीम्स में इन्वेस्टमेंट करते हैं, जैसे mutual fund की तरफ आते हैं, तो आप छः से सात परसेंट से ज़्यादा रिटर्न यहाँ से बना पाएंगे और जो इन्फ्लेशन रेट है छः परसेंट उसको भी आप बीट कर पाएंगे। अब mutual fund में भी कई प्रकार के म्यूचुअल फंड्स होते हैं, जैसे कि Debt mutual funds जो कि गवर्नमेंट स्कीम्स जैसे कि गवर्नमेंट बॉन्ड्स हो गया, बॉन्ड्स हो गया, कारपोरेट बॉन्ड्स हो गया, इन सब में आपके पैसे को इन्वेस्ट करते हैं। तो यहाँ पर जो रिटर्न आपको देखने को मिलता है वो भी छः से सात परसेंट ही देखने को मिलता है। तो ये भी एक तरीके से टर्म डिपॉजिट के तरह ही हो गया, लेकिन टर्म डिपॉजिट से ज़्यादा रिस्क है इसमें। क्यों रिस्क है? क्योंकि यहाँ पर बहुत सारी फैक्टर्स होते हैं, जैसे कि मान लीजिए एफडी के रेट्स बढ़ गए तो उसके हिसाब से ये भी डेट फंड्स के भी जो रिटर्न होते हैं वो थोड़ा सा प्रभावित होते हैं। तो यहाँ पर आपको रिटर्न में fix rate of return offer नहीं किया जाएगा। तो यहाँ पर रिटर्न के मामले में ये एफडी के बराबर ही देगा, लेकिन उससे थोड़ा सा ज़्यादा रिस्क होता है। उसके बाद से दूसरा आपका फंड आपके पास आता है इक्विटी फंड्स, जिसमें बहुत ज़्यादा रिस्क है, क्योंकि अगर आप हंड्रेड परसेंट इक्विटी में एक्सपोजर रखेंगे तो कंपनी की परफॉर्मेंस, जिस भी कंपनी के स्टॉक्स में आपके पैसे जा रहे होंगे, किसी mutual fund के थ्रू आप कर रहे हैं, तो जाहिर सी बात है वो mutual fund एएमसी चालीस या फिर पचास जितने भी स्टॉक्स में उनकी होल्डिंग होगी, तो उन स्टॉक्स की कंपनी का जो परफॉर्मेंस होगा उसके हिसाब से आपका पैसा ग्रो कर रहा होगा या फिर डिप्रिशिएट हो रहा होगा। ठीक है, तो इसमें सबसे ज़्यादा रिस्क है इक्विटी ओरिएंटेड फंड्स में। इसके बाद से तीसरा फंड आता है हाइब्रिड फंड। हाइब्रिड फंड जो है वो डेट और इक्विटी दोनों का मिक्सचर होता है, यानी कि इसमें कुछ पोर्शन डेट का होगा और कुछ पोर्शन इक्विटी का होगा, जिससे जो आपका रिस्क था वो थोड़ा सा मैनेज हो जाएगा। क्यों? क्योंकि डेट ओरिएंटेड जो म्यूचुअल फंड्स होंगे वो आपको एक fix rate of return offer करेंगे। जब मार्केट क्रैश होता है तो भी ये एक फिक्स रेट ऑफ रिटर्न हमें ऑफर कर रहे होते हैं। इक्विटी मार्केट जो होता है, जब मार्केट क्रैश होता है तो ये निगेटिव में रिटर्न देने की संभावना रहती है, लेकिन डेट फंड्स जो होते हैं वो पूरे पोर्टफोलियो को बैलेंस कर लेते हैं। इसलिए अगर आपका पीरियड टाइम पीरियड कम समय के लिए है या फिर टाइम होराइजन काफ़ी कम छोटा है तो उस कंडीशन में हाइब्रिड फंड आपके लिए बेस्ट ऑप्शन हो सकते हैं। अब हाइब्रिड फंड में भी तीन प्रकार के फंड होते हैं, तो डिटेल में बात करेंगे कि शॉर्ट पीरियड के लिए आपके लिए बेस्ट ऑप्शन क्या है। अंत तक जरूर जुड़े रहेगा, बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाला है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज, आप देख रहे हैं FinoBit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं हाइब्रिड फंड भी तीन प्रकार के होते हैं। पहला AGGRESSIVE HYBRID, दूसरा CONSERVATIVE HYBRID और तीसरा डायनेमिक एसेट एलोकेशन हाइब्रिड। अब तीनों जो फंड हैं वो अलग-अलग टाइप के कैटेगरी के इन्वेस्टर्स के लिए है। अगर आप शॉर्ट टर्म में भी थोड़ा सा AGGRESSIVE हैं, मतलब कि ज़्यादा रिस्क लेना चाहते हैं लेकिन रिटर्न ज़्यादा चाहते हैं, रिस्क भी ज़्यादा होगा और रिटर्न भी ज़्यादा होगा, तो आपके लिए AGGRESSIVE HYBRID fund हो सकता है। दूसरा, ऐसे इन्वेस्टर जो कि एफडी से थोड़ा सा रिटर्न ज़्यादा चाहते हैं लेकिन रिस्क कम लेना चाहते हैं, उनके लिए CONSERVATIVE HYBRID होता है। और ऐसे mutual fund investor जो कि शॉर्ट टर्म में रिस्क भी कम लेना चाहते हैं, मतलब मॉडरेट रिस्क लेना चाहते हैं और रिटर्न भी अच्छा खासा चाहते हैं, तो उनके लिए dynamic asset allocation hybrid fund best option हो सकता है। सबके बारे में डिटेल में बात करेंगे, अंत तक जरूर जुड़े रहिएगा। सबसे पहले बात कर लेते हैं एफडी रेट्स की। तो इस समय एसबीआई का एफडी रेट आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, जो कि साढ़े पाँच से साढ़े छः परसेंट आपको ऑफर किया जा रहा है तीन मंथ से लेकर के दस ईयर के टाइम पीरियड में। अलग अलग टाइम पीरियड के लिए अलग अलग रिटर्न होता है। अगर हम लोग मैक्सिमम भी मान करके चलें कि अगर आपको साढ़े छः परसेंट का रिटर्न मिला तो तीन साल में आपका कॉर्पस, मान लीजिए आप पाँच लाख इन्वेस्ट करना चाहते हैं, ध्यान से सुनिएगा, मान लीजिए आप पाँच लाख इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो तीन साल में जब आपका मैच्योरिटी पीरियड कंप्लीट होगा तो साढ़े छः परसेंट रिटर्न के हिसाब से आप कितना कॉर्पस जनरेट कर पाएंगे, इसको पहले कैलकुलेट करते हैं। आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं एफडी कैलकुलेटर के माध्यम से एसबीआई में अगर आप पाँच लाख का एफडी कराते हैं तो तीन साल में आपका कितना अमाउंट बनेगा मैच्योरिटी पीरियड पर, तो आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे साढ़े छः परसेंट का अगर हमें रिटर्न देखने को मिला पर एनम के हिसाब से तो छः लाख छः हज़ार सात सौ चार रुपया आप बना पाएंगे। पाँच लाख आपका इन्वेस्टमेंट था और छः लाख छः हज़ार बन रहा है, यानी कि जो आपका रिटर्न बना वो कितना बना, रिटर्न आप बना पाएंगे एक लाख छः हज़ार सात सौ चार रुपये का। ठीक है, ये आपका एक लाख का रिटर्न यहाँ से बनेगा। ये हो गया एफडी का रिटर्न। अगर आप mutual fund में जाना चाहते हैं और डेट में केवल एक्सपोजर रखते हैं तो डेट आप अपने स्क्रीन पर देखिए, Debt mutual fund यहाँ पर मैंने सेलेक्ट किया है और एसबीआई लिक्विड फंड के नाम से ये फंड आता है। और इसमें अगर मैं आपको टोटल एक्सपोजर दिखाऊं इनका, तो आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे टोटल जो इनका एक्सपोजर है, देखिए वो जो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज होती है, कारपोरेट बॉन्ड्स होते हैं, उनमें इसका हंड्रेड परसेंट एक्सपोजर है। ठीक है, डेट और कैश में हंड्रेड परसेंट इनका एक्सपोजर है। और अगर आप इसका रिटर्न देखेंगे तो रिटर्न देखिए इनका पिछले पाँच साल का जो रिटर्न है वो आप देख पा रहे होंगे लगभग साढ़े पाँच परसेंट के आसपास है। तीन साल का रिटर्न आप देख पा रहे होंगे पाँच दशमलव नौ के आसपास है। तो यहाँ से जो आपको रिटर्न मिल रहा है वो एफडी से भी कम मिल रहा है, एफडी से भी कम मिल रहा है। तो यहाँ पर पैसे को रखना या फिर इन्वेस्ट करना डेट फंड में कहीं ना कहीं नुकसानदेह हो सकता है। इससे अच्छा आप एफडी में रख लीजिए, ठीक है। तो डेट ओरिएंटेड जो mutual funds होते हैं वो काफ़ी शॉर्ट पीरियड के लिए होते हैं। जैसे अगर आप मान लीजिए एक मंथ दो मंथ बाद आपको पैसा चाहिए तो ये फंड जो होते हैं वो लिक्विड होते हैं। इसमें आप एक मंथ के लिए रखेंगे तो कुछ तो रिटर्न आपको मिलेगा। तो इस अल्ट्रा शॉर्ट पीरियड मतलब कि छः महीने से कम समय के लिए अगर आप फंड को रखना चाहते हैं तो डेट फंड में रख सकते हैं, अन्यथा की कंडीशन में एफडी आपके लिए बेस्ट ऑप्शन हो सकता है, क्योंकि रिटर्न के मामले में आप आप देख पा रहे होंगे एफडी तक को ये बीट नहीं कर पा रहा है, ठीक है। चलिए, ये तो मैंने डेट ओरिएंटेड mutual fund के बारे में बता दिया। अब बात करते हैं हाइब्रिड फंड की। हाइब्रिड फंड क्या होता है? जो कि इक्विटी और डेट दोनों का मिक्सचर है। और इक्विटी के बारे में तो आप जानते हैं कि पूरी पर, पूरी तरीके से जो एक्सपोजर होगा वो इक्विटी में होगा, जिसमें रिस्क बहुत ज़्यादा होता है। और आपका टाइम होराइजन चूंकि तीन ही वर्ष का है तो उस कंडीशन में आप पूरा हंड्रेड परसेंट इक्विटी का एक्सपोजर नहीं ले सकते, क्योंकि वहाँ पर रिस्क बहुत ज़्यादा है, ठीक है। मान लीजिए मार्केट क्रैश हो गया तो दो तीन साल तक मार्केट जब रिकवर नहीं कर पाएगा तो आपके पैसे निगेटिव में भी जाने की संभावना रहेगी। तो उस कंडीशन में प्योर इक्विटी आपके लिए बेस्ट ऑप्शन नहीं हो सकता है, आपके लिए हाइब्रिड ऑप्शन हो सकता है। और हाइब्रिड में भी मैंने आपको तीन बताया था, Conservative hybrid. Conservative किन के लिए है? जो कि बहुत ज़्यादा रिस्क नहीं लेना चाहते हैं, लेकिन यहाँ से आप रिटर्न ज़्यादा नहीं बना पाएंगे। अब कंजर्वेटिव हाइब्रिड में क्या होता है, जैसे देखिए हाइब्रिड क्या था, जिसमें आपका इक्विटी का भी एक्सपोजर होगा और साथ ही साथ डेट का भी एक्सपोजर होगा। अब इसके तीन कंडीशन हो सकते हैं, या तो मैं इक्विटी का एक्सपोजर ज़्यादा रख दूं और डेट का एक्सपोजर कम रखूं, मतलब कि 50% से ज़्यादा, ध्यान से सुनिए, अगर 50% से ज़्यादा एक्सपोजर इक्विटी का रखा जाए और 50% से कम एक्सपोजर डेट का रखा जाए, तो इसमें इक्विटी का चूंकि पोर्शन ज़्यादा है, 50% से ज़्यादा, यानी कि ये थोड़ा सा रिस्क ले रहा है, थोड़ा सा रिस्क ले रहा है, तो इसे हम लोग क्या बोलेंगे, इसे AGGRESSIVE HYBRID बोलेंगे। और अगर मान लीजिए कि डेट में अगर हम लोग 50% से ज़्यादा एक्सपोजर रख दें और इक्विटी में 50% से कम एक्सपोजर रख दें, तो इस कंडीशन में मार्केट पर डिपेंडेंस थोड़ा सा कम हो गया, क्योंकि आधा से ज़्यादा पैसा हम किस में इन्वेस्ट कर रहे हैं, डेट में, और डेट हमें एक fix rate of return offer करेगा। तो इस कंडीशन में इसे क्या बोलेंगे, इसे कंजर्वेटिव हाइब्रिड बोलेंगे, यानी कि आप रिस्क कम ले रहे हैं। और तीसरा फंड होता है डायनेमिक एसेट एलोकेशन, यानी कि ये फिक्स नहीं है कि किसमें आपका ज़्यादा एक्सपोजर रहेगा, मार्केट के कंडीशन के हिसाब से। जैसे मान लीजिए अभी मार्केट ग्रोइंग कंडीशन में है, तो यहाँ पर जो फंड मैनेजर होगा वो इक्विटी में 50% से ज़्यादा एक्सपोजर बढ़ा देगा और डेट में 50% से कम एक्सपोजर रखेगा। और अगर उसे ये लगता है कि मान लीजिए मार्केट क्रैश होने वाला है या फिर करेक्शन आने वाला है, तो वो अपना एक्सपोजर इक्विटी से घटा करके डेट में ज़्यादा कर देगा, यानी कि 50% से ज़्यादा डेट में कर देगा और 50% से कम इक्विटी में कर देगा। मतलब कि ये डायनेमिकली अपने एसेट को एलोकेट कर रहे हैं इक्विटी से डेट में और डेट से इक्विटी में। जबकि कंजर्वेटिव में क्या होता है, कंजर्वेटिव में फिक्स है कि 50% से ज़्यादा एक्सपोजर डेट में ही होगा। AGGRESSIVE में क्या होता है, फिक्स है कि 50% से ज़्यादा फंड जो है वो इक्विटी में ही होगा, लेकिन डायनेमिक एसेट एलोकेशन में मार्केट के सिचुएशन के हिसाब से फंड मैनेजर फंड को एलोकेट करते रहते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले बात करेंगे यहाँ पर हाइब्रिड कैटेगरी में कंजर्वेटिव हाइब्रिड, यानी कि जो बहुत कम रिस्क लेना चाहते हैं। अब अगर यहाँ पर मैं एक्सपोजर दिखाऊं इक्विटी और डेट का, तो आप अपने स्क्रीन पर देखिए, यहाँ पर देखिए डेट में इनका एक्सपोजर जो है वो तिहत्तर दशमलव छः यानी चौहत्तर परसेंट के आसपास है, और वहीं पर इक्विटी में जो इनका एक्सपोजर है मात्र पच्चीस परसेंट के आसपास है। तो यहाँ से आप समझ सकते हैं, मैंने आपको क्या बताया था कि डेट में जब फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा एक्सपोजर हो जाएगा, यानी ये फंड कम, बहुत कम रिस्क ले रहा है और कंजर्वेटिव टाइप के इन्वेस्टर्स के लिए है जो कि बहुत रिस्क नहीं लेना चाहते हैं। अब यहाँ पर जब आपका पूरा एक्सपोजर, मतलब कि आधे से ज़्यादा एक्सपोजर जब डेट में चला गया, तो जाहिर सी बात है रिटर्न भी आपका उसी हिसाब से प्रभावित होगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, अगर मैं आपको इस फंड का रिटर्न दिखाने की कोशिश करूँ तो तीन साल में इस फंड ने ग्यारह दशमलव तीन परसेंट का रिटर्न दिया है, और एफडी में जो आपको साढ़े छः परसेंट का मिल रहा था उसे तो ठीक ही ठाक है, उसे कहीं आपको पाँच परसेंट के आसपास ज़्यादा रिटर्न देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर अगर आप चाहें तो इन्वेस्ट कर सकते हैं। यहाँ पर मैं बता दूं कि जो भी mutual fund आपको स्क्रीन पर दिख रहे होंगे या फिर जो भी यहाँ पर मैं एग्जांपल दे रहा हूँ वो सिर्फ रैंडम मैंने पिक किया है, प्रॉपर research की जरूरत पड़ती है। तो जब भी आप इन mutual funds में इन्वेस्टमेंट करेंगे तो प्रॉपर research जरूर कर लीजिएगा, अपने पर्सनल एडवाइजर से सलाह जरूर ले, ले लीजिएगा। ये सिर्फ और सिर्फ एजुकेशन पर्पज के लिए वीडियो बनाई जा रही है, ठीक है। चलिए, तो ये हो गया कंजर्वेटिव hybrid mutual fund, जो कि ऐसे इन्वेस्टर के लिए है जो कि बहुत कम रिस्क लेना चाहते हैं और ज़्यादा एक्सपोजर अपना डेट में रखना चाहते हैं, लेकिन एफडी से ज़्यादा रिटर्न चाहते हैं। एफडी में साढ़े छः परसेंट का आपको मिल रहा था और यहाँ पर तीन साल में आपको देखा जाए तो साढ़े ग्यारह परसेंट का रिटर्न आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है। अब अगर मान लीजिए आप अपना पाँच लाख इन्वेस्ट करते हैं लमसम के थ्रू इस प्रकार के mutual fund में, तो अगर ग्यारह दशमलव तीन का रिटर्न आपको मिला और तीन साल में आपका फंड कितना हो जाएगा, तो आप अपने स्क्रीन पर देखिए, आपका जो फंड हो जाएगा वो हो जाएगा टोटल जो इसकी वैल्यू हो जाएगी छः लाख नवासी हज़ार हो जाएगी, और इसमें जो रिटर्न आपको मिलेगा एक लाख नवासी हज़ार के आसपास मिलेगा, जबकि एफडी में आपको एक लाख छः हज़ार के आसपास आपको रिटर्न देखने को मिल रहा था, ठीक है। दोस्तों, अभी आपने हाइब्रिड कंजर्वेटिव इन्वेस्टर्स के लिए देखा, अब बात करते हैं AGGRESSIVE इन्वेस्टर के लिए। AGGRESSIVE इन्वेस्टर यानी बहुत ज़्यादा रिस्क लेना चाहते हैं और रिटर्न भी आप ज़्यादा यहाँ से कमा पाएंगे। यहाँ पर देख सकते हैं ICICI Prudential equity and debt fund का उदाहरण मैं अगर लेता हूँ, देखिए ये AGGRESSIVE इन्वेस्टर के लिए है और ये हाइब्रिड प्रोडक्ट है। अब चूंकि AGGRESSIVE के लिए है इसलिए यहाँ पर इक्विटी का एक्सपोजर क्या होगा, इक्विटी का एक्सपोजर फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा होगा और डेट का एक्सपोजर फिफ्टी परसेंट से कम होगा। और चूंकि इक्विटी का एक्सपोजर ज़्यादा है तो यहाँ पर रिटर्न भी आपको ज़्यादा देखने को मिलेगा। अगर मैं आपको यहाँ पर एक्सपोजर वाइज इक्विटी और डेट का दिखाऊं तो आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। देखिए इक्विटी का एक्सपोजर अब यहाँ पर आपको इकहत्तर दशमलव आठ यानी बहत्तर परसेंट के आसपास देखने को मिल रहा है। वहीं पर डेट और कैश का एक्सपोजर आपको अट्ठाईस परसेंट के आसपास देखने को मिल रहा है। अब चूंकि इक्विटी का एक्सपोजर ज़्यादा है तो जाहिर सी बात है रिटर्न भी आपको ज़्यादा मिलेगा। तो अगर मैं इस फंड का रिटर्न दिखाऊँ पिछले कुछ समय का, तो आप अपने स्क्रीन पर देखिए, यहाँ पर तीन साल में इस फंड ने पच्चीस दशमलव एक परसेंट का रिटर्न बना करके दिया है।
वहीं पर इससे पहले जो कंजर्वेटिव हाइब्रिड हमने देखा था उसमें ग्यारह दशमलव तीन का था और एफडी में जो रिटर्न था वो छः दशमलव पाँच का था और यहाँ पर आपको पच्चीस दशमलव एक परसेंट का रिटर्न देखने को मिल रहा है। लेकिन आपको ये भी समझना है कि यहाँ पर रिस्क ज़्यादा है क्योंकि इक्विटी का एक्सपोजर यहाँ पर ज़्यादा है, ठीक है। अब अगर कोई रिटेल इन्वेस्टर पाँच लाख इन्वेस्ट करता है लमसम के थ्रू यानी वन टाइम, और अगर वो AGRESSIVE HYBRID में इन्वेस्ट करता है तो जो रिटर्न मैंने आपको दिखाया पच्चीस दशमलव एक का पिछले तीन साल में, तीन साल के टाइम होराइजन में इसका कॉर्पस कितना जनरेट होगा आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। यहाँ पर एस्टिमेटेड रिटर्न आपको चार लाख अठहत्तर हज़ार दिख रहा है और पाँच लाख इसका इन्वेस्टमेंट है और टोटल वैल्यू जो हो जाएगी नौ लाख अठहत्तर हज़ार, यानी कि ऑलमोस्ट ये जो पैसा है वो क्या हो जा रहा है, वो डबल हो जा रहा है, जस्ट डबल हो जा रहा है। ये दस लाख के बहुत करीब है, यानी कि पैसा आपका जस्ट डबल हो जा रहा है। तो तीन साल में ही अगर आप एक AGRESSIVE इन्वेस्टर हैं तो आप अपना पैसा डबल कर सकते हैं, लेकिन रिस्क बहुत ज़्यादा रहेगा, इसको ध्यान में रखिएगा। वहीं पर अगर आप एक मॉडरेट रिस्क लेना चाहते हैं तो आपके लिए बैलेंस एडवांटेज फंड हो सकता है। और यहाँ पर मैं एग्जांपल लेता हूँ H D F C balance advantage fund का। यहाँ पर देखिए ये फंड जो है वो डायनेमिक एसेट एलोकेशन है। मैंने आपको डायनेमिक एसेट एलोकेशन में बताया था कि जैसे मान लीजिए ये इक्विटी का एक्सपोजर है और ये डेट का एक्सपोजर है। अभी मान लीजिए कि इक्विटी का परफॉर्मेंस बहुत ज़्यादा है तो क्या करेगी एएमसी कंपनी कि इक्विटी में 50% से ज़्यादा एक्सपोजर रखेगी और डेट में क्या करेगी 50% से कम एक्सपोजर रखेगी। लेकिन जैसे ही मार्केट में करेक्शन शुरू होगा तो वो क्या करेगी कि इक्विटी का एक्सपोजर 50% से क्या करेगी घटा देगी और डेट का एक्सपोजर क्या करेगी 50% से बढ़ा देगी। ये फंड मैनेजर इस प्रकार से कर सकते हैं। डायनेमिक एसेट एलोकेशन का मतलब ही यही होता है, ठीक है। और ये हाइब्रिड कैटेगरी का यानी इक्विटी और डेट में जाहिर सी बात है दोनों में एक्सपोजर होगा ही होगा। तो अगर मैं यहाँ पर आपको दिखाने की कोशिश करूँ इनका अ, अभी इक्विटी और डेट में एक्सपोजर, तो आप अपने स्क्रीन पर देखिए इक्विटी में जो इनका एक्सपोजर है देखिए वो बावन परसेंट के आसपास है और डेट में जो इनका एक्सपोजर है वो सैंतालीस परसेंट के आसपास है। यानी कि अभी देखिए ये दोनों लगभग बराबर के आसपास चल रहा है, लेकिन थोड़ा सा ज़्यादा आपको इक्विटी की तरफ दिख रहा होगा क्योंकि इक्विटी में इस समय अगर आप देखेंगे तो मार्केट ग्रोइंग कंडीशन में है और ज़्यादा रिटर्न बनाने की संभावना है यहाँ पर, ठीक है। तो H D F C balance advantage fund का अगर हम लोग रिटर्न देखें पिछले तीन साल का, तो मैं यहाँ पर आपको रिटर्न दिखाने की कोशिश करता हूँ। देखिए पिछले तीन साल का इस फंड ने जो रिटर्न दिया है वो पच्चीस दशमलव पाँच परसेंट का दिया है, पच्चीस दशमलव पाँच परसेंट। अब फिर से लमसम कैलकुलेटर के माध्यम से अगर मैं कंसीडर करूं पाँच लाख वन टाइम इन्वेस्टमेंट, पच्चीस दशमलव पाँच परसेंट मैं रेट ऑफ रिटर्न यहां पर कंसीडर करता हूं और तीन साल के लिए मैं यहां पर पैसे को इन्वेस्ट कर रखता हूं, तो इन जो आपका इन्वेस्टेड वैल्यू है पाँच लाख और जो टोटल रिटर्न मिला आपको वो चार लाख अट्ठासी हज़ार और टोटल जो आपका कॉर्पस बन गया वो नौ लाख अट्ठासी हज़ार तीन सौ अट्ठाईस रुपये का बन गया, यानी ऑलमोस्ट आपका पैसा डबल हो गया। तो यहाँ से आप अब कंपेरिजन कर सकते हैं कि आप किस प्रकार के इन्वेस्टर हैं। AGRESSIVE हैं तो आप इक्विटी में अपना एक्सपोजर ज़्यादा रख सकते हैं और AGRESSIVE HYBRID fund आपके लिए बेस्ट ऑप्शन हो सकता है। अगर आप मॉडरेट, मॉडरेट रिस्क लेना चाहते हैं तो हाइब्रिड जो डायनेमिक एसेट एलोकेशन होता है, जिसे बैलेंस एडवांटेज भी नाम से आप जानते हैं, उस टाइप के फंड में आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। अब देखिए, बैलेंस एडवांटेज या फिर हाइब्रिड एसेट एलोकेशन की जब बात आती है तो उसमें भी अगर आप अलग अलग फंड में जाएंगे तो सबका इन्वेस्टमेंट स्टाइल अलग है। जैसे आप आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल का रिटर्न देखेंगे तो HDFC balance advantage fund के बराबर नहीं होगा, क्योंकि वो अपना एक्सपोजर डेट में ज़्यादा रखते हैं। तो एक ही कैटेगरी के अलग अलग एएमसी के फंड में भी रिटर्न में बहुत ज़्यादा गैप देखने को मिल सकता है। जैसे मान लीजिए कि अगर कोई मिड कैप कंपनी है या फिर मिड कैप mutual fund है या फिर स्मॉल कैप mutual fund है, तो मिड कैप कैटेगरी का या फिर स्मॉल कैप कैटेगरी होने के लिए शर्त यह है कि आपका मिनिमम पैंसठ परसेंट एक्सपोजर मिड कैप में होना चाहिए। अब मान लीजिए कि कोई एक एएमसी है जो कि मिड कैप में पैंसठ परसेंट एक्सपोजर रखी और बाकी का पैंतीस परसेंट लार्ज कैप में रख दी, और कोई दूसरी एएमसी है जो कि मिड कैप में पैंसठ परसेंट रखी और बाकी का पैंतीस परसेंट स्मॉल कैप में रख दी, तो जब मार्केट ऊपर जाएगा तो किसकी ज़्यादा रिटर्न बनने की संभावना रहेगी? उस एएमसी के mutual fund की जिनका स्मॉल कैप में उन्होंने पैंतीस परसेंट एक्सपोजर रखा था, क्योंकि लार्ज कैप में जो पैंतीस परसेंट एक्सपोजर किसी दूसरे एएमसी के द्वारा रखा गया वहां पर रिटर्न आपको बारह से पंद्रह परसेंट देखने को मिलेगा। लेकिन स्मॉल कैप कैटेगरी में जब equity oriented small cap category में आपका इन्वेस्टमेंट होता है और जब मार्केट ग्रोइंग कंडीशन में होता है तो यहाँ से बीस से बाईस परसेंट रिटर्न आपको देखने को मिलता है, जो कि ओवरऑल आपके रिटर्न को क्या करता है, बढ़ा देता है। लेकिन रिस्क भी यहां पर बहुत ज्यादा होता है। तो चूंकि दोनों मिड कैप कैटेगरी का था, लेकिन उन्होंने अपना एक्सपोजर 35 परसेंट किस कैटेगरी के mutual fund में रखा, किस कैटेगरी के स्टॉक्स में रखा, उससे टोटल ओवरऑल जो आपका रिटर्न होता है वो डिसाइड हो रहा होता है। तो आप ये नहीं कह सकते कि अगर फंड बी ने ज़्यादा रिटर्न दिया तो वो ज़्यादा अच्छा है, नहीं, वो ज़्यादा रिस्क लेकर के आपको ज़्यादा रिटर्न दे रहा है। तो आपको ये समझना है कि आप किस कैटेगरी के इन्वेस्टर हैं। अगर ज़्यादा रिस्क लेने की क्षमता है आपको, अगर आपका टाइम होराइजन तीन साल है, लेकिन मान लीजिए मार्केट नीचे चला गया और आपका फंड मान लीजिए कि थोड़ा सा निगेटिव में जा रहा है, तो क्या आप एक दो साल और ज़्यादा समय दे सकते हैं या नहीं? अगर दे सकते हैं तो AGGRESSIVE इन्वेस्टर आप माने जाएंगे, क्योंकि आप ज़्यादा रिस्क ले रहे हैं। और अगर आपके पास टाइम होराइजन कम है और बिल्कुल आप आ, सेफ चलना चाहते हैं, उस कंडीशन में डेट ओरिएंटेड mutual fund में एक्सपोजर आपको ज़्यादा रखना चाहिए, यानी कि जो CONSERVATIVE HYBRID है उसमें आपको इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, जो कि कम, कम से कम आपको एफडी से ज़्यादा रिटर्न तो दे रहा है। और वहीं पर अगर आप मॉडरेट रिस्क लेना चाहते हैं तो जो hybrid dynamic asset allocation fund है उसकी तरफ आप जा सकते हैं। तो प्रॉपर research जरूर कर लीजिएगा कि आप किस टाइप के इन्वेस्टर हैं, उसी के हिसाब से आप अपना फंड डिसाइड करिएगा और प्रॉपर financial advisor से सलाह जरूर ले लीजिएगा। ये सिर्फ और सिर्फ एजुकेशन पर्पज के लिए वीडियो बनाई गई है। दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा, मेरा एफर्ट कैसा लगा, comment के माध्यम से जरूर बताइएगा और ऐसे ही महत्वपूर्ण अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।